चलिए आज बनाते हैं गोभी और मसूर दाल की बहुत ही tasty रेसिपी। आप एक बार इस तरीके से गोभी और मसूर दाल की रेसिपी ज़रूर बनाएँ, सभी को खूब पसंद आएगा। अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगेगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो चलिए रेसिपी बनाना हम शुरू करते हैं। गैस पे हमें चढ़ा देना है कुकर को। इसमें डाल देना है आधा कटोरी धुली हुई मसूर की दाल। आप कोई भी कप या कटोरी से मसूर की दाल ले सकते हैं। उसी कप या कटोरी से हमें इसमें पानी डालना है। मैं आधा कटोरी मसूर दाल ली हूँ तो मैं ढाई कटोरी इसमें पानी डालूँगी। इतने में एकदम परफेक्ट दाल बनता है, ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा होता है ना बहुत ज़्यादा पतला होता है। अभी हमें इसमें डाल देना है गोभी को। गोभी को हमें थोड़े बड़े बड़े पीसेस में काट कर ही डालना है, ज़्यादा छोटा छोटा नहीं डालिएगा। अगर बहुत छोटा छोटा डालिएगा तो वो दाल में गल जाता है। मैं इसमें लगभग 250 ग्राम गोभी डाली हूँ। अभी हमें हल्दी पाउडर आधा चम्मच डाल देना है, आधा चम्मच नमक डालना है। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें। कुकर का ढक्कन लगाकर हमें इसे एक सीटी आने तक पकाना है लो हीट पर। इतने देर में दाल अच्छे से पक जाता है। कुकर का प्रेशर निकल चुका है। अभी हमें कुकर का ढक्कन हटा लेना है। दाल को चेक कर लेना है कि दाल अच्छे से पका है कि नहीं। तो देख सकते हैं एकदम परफेक्ट दाल बना है, ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा है ना बहुत ज़्यादा पतला है। अभी हमें इसमें तड़का लगाना है। तड़का लगाने के लिए गैस पे चढ़ा देना है कढ़ाई को। इसमें डाल देना है दो चम्मच तेल। तेल गरम हो चुका है, वन फोर चम्मच जीरा डालना है। जीरा ब्राउन हो चुका है, थोड़ा सा हमें हींग डाल देना है। एक तेज पत्ता डाल देना है। अभी हमें डाल देना है चार पांच लहसुन के कलियों को एकदम बारीक काट कर डालना है। अगर आप लहसुन खाना पसंद नहीं करते हैं तो स्किप कर सकते हैं। एक कटा हुआ हरा मिर्च डाल देना है। इसे हमें चला लेना है। इसे हमें आधा मिनट के लिए भूनना है। अभी हमें इसमें डाल देना है एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। इसे हमें चला लेना है। गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम रखना है। थोड़ी थोड़ी देर में हमें प्याज को चलाना है। प्याज को हमें हल्का ब्राउन होने तक भूनना है। प्याज को हमें लो हीट पर ही भूनना है। अगर आप हाई फ्लेम पे प्याज को भूनिएगा तो प्याज जल सकता है। अभी आप देख सकते हैं प्याज का कलर चेंज हो चुका है। इसमें बहुत ही अच्छा कलर आ चुका है। प्याज अच्छे से भून चुका है। अभी हमें इसमें डाल देना है एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ टमाटर। इसे हमें चला लेना है। अभी हमें इसमें मसाले डालना है। गैस का फ्लेम हमें लो रखना है। आधा चम्मच धनिया पाउडर, सारे मसाले छोटे वाले चम्मच से हैं। वन फोर चम्मच काली मिर्च पाउडर, वन फोर चम्मच लाल मिर्च पाउडर, वन फोर चम्मच गरम मसाला पाउडर। इसे हमें चला लेना है। हमें मसाले को लो टू मीडियम हीट पे भुनना है। मसाले को भुनने में डेढ़ से दो मिनट का समय लगेगा। इतने देर में मसाले अच्छे से भून जाएँगे। टमाटर भी सॉफ्ट हो जाएगा। थोड़े थोड़े देर में हमें मसाले को चला लेना है। अभी आप देख सकते हैं मसाले का कलर चेंज हो चुका है, टमाटर भी सॉफ्ट हो चुका है। अभी हमें इसमें पके हुए दाल को डाल देना है। इसे हमें चला लेना है। आपको लगे कि दाल गाढ़ी है तो थोड़ा आप गर्म पानी भी इसमें डाल सकते हैं। ये दाल थोड़ा गाढ़ी खाने में ज़्यादा बढ़िया लगता है, बहुत ज़्यादा पतला ना बनाएं। इसे हमें चला लेना है। इसमें हमें एक उबाल आने देना है। गैस का फ्लेम अभी हमें मीडियम टू हाई रखना है। दाल में उबाल आ चुका है। अभी हमें इसमें डाल देना है थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता। इसे हमें चला लेना है। अभी हमें गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है। तो देख सकते हैं बहुत ही tasty, बहुत ही यमी मसूर दाल और गोभी की रेसिपी बनकर तैयार है। आप इसे चावल रोटी के साथ सर्व करें, सभी को खूब पसंद आएगा। अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये दाल आपको कैसा लगा, आपके फैमिली वालों को कैसा लगा। Thank you for watching.